सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल विने बायलोजी को ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे तहले को आज हम बात करने वाले इस यूडियो में कैंसर के टाइप के बारे में तो आप इस वीडियो को आखिर तक देखिए उमीद करता हूँ कि यह टापिक आपको समझ में है तो चली दोस्तो शुरू करते हैं हेलो दोस्तो मेरा नाम है विने और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल विने बायलोजी दोस्तो जब हम बात करते हैं टाइप साफ कैंसर के बारे में तो यहाँ पर हम बिसिकलिए दो टाइप के बारे बात करते हैं एक होता है Malignant Cancer यह नोन-malignant Cancer जिसे आप Compensers Vanign Cancer भी कह सकते हैं कई भाय। इससे Malignant Tumor, Non- multiplying Tumor और Benign Tumor के नाम से भी जाना जाता है अभी हम बात करेंगे Cancer and Tumor में क्या फर्ण है ठीक, देखे, माल लीजे, यहाँ पर यह कुछ cells है, यह मैं यहाँ पर कुछ cells बना रहा हूँ, जिसमें से, यहाँ पर मैं जिन cell पर shade कर रहा हूँ, यह cell वो है, जिनके अंदर cancer की property है, कौन सी property है, cancer की property है, तो यहाँ पर यह जो cells आपको दिख रही हैं, जिनमें shaded मैंने area कर रहा है, यह सब कौन सी है, cancerous cell, तो इसी cancerous cell के group को हम tumor कहते हैं, tumor मतलब, mass of the cancerous cells, तो cancerous cells के mass को हम tumor कहते हैं, तो यहाँ पर आप cancer कह लो, tumor कह लो, बात एक ही की cancer से ही आपका tumor बनता है, then, अब हम बात कर रहें, malignant cancer और non-malignant cancer की, यानि की malignant tumor और non-malignant tumor की, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, non-malignant tumor की, तो इसके हम next video बात करें किसके malignant cancer या tumor की, तो आता है, benign tumor और cancer, तो हम से से पहले देखते हैं, यह वाला type, देखें, यह वाला जो cancer होता है, यह वाला जो tumor होता है, this is non-dangerous, इसमें कोई खत्री की बात नहीं होती, अगर यह किसी को हो जाए, तो उसमें कोई problem नहीं है, यह उसकी body को harm नहीं करेगा, that means, इसका बहुत ही, छोटा सा harmful effect होता है, जादा नहीं होता, that means, it is little harmful for our body, ठीक, अब इस brain tumor के अंदर होता क्या है, लाकि मान दीजिए, यह है आप के, यह है आपका हाथ, यह नहीं उगलिया, देखे, यहाँ पर skin में आपके बहुत सारी cells होती है, इसमें से कुछ cells ऐसी हैं, जो cancerous की property शो कर रही है, और in cancerous cell के बार एक layer है, जिसको हमने क्या बोल दिया, जिसको हमने बोल दिया, connective tissue, this is connective tissue surrounding the cancerous cells, अब होता क्या है, अगर यह cancerous body के एक पार्ट में है, तो दूसरे पार्ट तक चाकर भी नहीं फैल सकता है, क्यों cancer अगर दूसरे body पार्ट तक फैलता है, इसका मतलब यहाँ के cancerous cell, यहाँ से निकल कर कहा जाते है, blood या lymph में, blood या lymph की through यह cell, अगर body के किसी दूसरे पार्ट तक गए, तो वहाँ क्या हो जाएगा, वहाँ उसे cancer हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्योंकि सारे के सारे cancer के cell एक connective tissue के अंदर packed है, इसलिए यहाँ पर यह cancerous cell body के दूसरे पार्ट तक नहीं पहुँच सकते, इसलिए यहाँ पर हमें cancer सिर्फ body के एक ही पार्ट पर मिलेगा, और cancer का body के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक फैलना, इसको हम कहते हैं metastasis, metastasis, एक नम आती हैं, what is metastasis, तो यहाँ पर हम बोलेगे, cancer का body के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक फैलना, यह metastasis कहलाता है और अगर कोई cancer metastasis show करता है यानि कि वो बहुत ज़ादा dangerous है most dangerous cancer क्योंकि यहाँ पर benign tumor कोई metastasis show नहीं करता इसलिए यह आपके लिए जारा dangerous नहीं है body के जिस part में cancer होगा वहीं रहेगा उसके अलावा body में कहीं और नहीं जाने वाला झाला आपके जाने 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 झालाँ करता है